Welcome to the channel RB fantasy seven. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले एनबीए लीग का जो मैच होने वाला है Los Angeles Lakers versus Washington Wizards के बीच में। दोनों टीम में अगर कंपैरिजन करें तो नाइन्थ पोजीशन पर है लॉस एंजल लेकर्स और पॉइंट टेबल पर एलेवंथ पोजीशन पर है वाशिंगटन वाइजर्स, जहां पर रिसेंटली चार में से एक ही मैच विन कर पाई है Los Angeles Lakers. Second sided Washington Wizards ने अपने चार में से दो मैच यहाँ पर विन कर लिए। ये दोनों टीम इस एनबीए सीजन में अपना फर्स्ट हेड टू हेड मैच खेलने जा रही है। लास्ट एनबीए सीजन में दो मैचेस खेले थे और दोनों मैचेस यहाँ पर विन किए थे वाशिंगटन वाइजर्स ने, क्योंकि यहाँ पर लॉस एंजल लेकर्स का जो डिफेंस है वो काफ़ी ज़्यादा वीक है। जितने पॉइंट यहाँ पर ये बनाती है उससे कहीं ज़्यादा पॉइंट है अपोनेंट टीम को अलाउ करती है बनाने के लिए। तो डिफेंस में थोड़ा सा यहाँ पर स्ट्रगल करती हुई दिखी लॉस एंजल लेकर्स हर सीज़न में। तो यही इनके यहाँ पर वीकनेस है और यही रीज़न है कि रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा मैचेस लॉस के साथ आ रही है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर देना। फाइनल टीम और फाइनल अपडेट के लिए Telegram चैनल पर ज्वाइन हो जाना। Telegram चैनल पर आपको VISION11 और 11CHALLENGERS की टीम मिल जाएंगी और जो DREAM11 के प्रेडिक्शन होंगी वो मैं आपको यही प्रोवाइड करूँगा। और Telegram चैनल के लिंक भी आपको मिल जाएंगे कमेंट बॉक्स में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। उसी के साथ साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे VISION11 और 11CHALLENGERS एप्लीकेशन की लिंक भी। लॉस एंजल लेकर्स का जो स्टार्टर है वो अनसेटल है, कहीं ज़्यादा चेंजेस यहाँ पर ये करती है, कुछ चेंजेस यहाँ पर इंजरी के चलते, कुछ चेंजेस यहाँ पर ये एक्सपेरिमेंट की वजह से करते। आ, ये भी रीज़न है कि यहाँ पर इनके स्टार्टर सेटल नहीं हो पा रहे, जहाँ पर रसल वेस्टब्रुक रेगुलर स्टार्टर है। एस्टन रीव्स को अभी इन्होंने स्टार्टिंग लाइनअप में रहा है। मलिक मंक कभी बेंच से खेलते, कभी स्टार्टिंग लाइनअप में खेलते। टीएसटी इन पर गेम टाइम डिसीजन है, अगर यहाँ पर ये खेले तो यहाँ पर ये आपको स्टार्ट करते हुए दिखेंगे, अदरवाइज यहाँ पर इनकी जगह पर आपको स्टेरलिंग जॉनसन यहाँ पर स्टार्ट करते हुए दिख सकते हैं। सेकंड साइड आपको यहाँ पर स्टार्ट करते हुए लिखेंगे लिब्रॉन जेम्स। तो ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप रह सकती, जहाँ पर अगर आप यहाँ देखेंगे तो सेंटर का कोई भी प्लेयर इन्होंने अलाउ नहीं किया है। इनके पास यहाँ पर हाइवर का ऑप्शन अवेलेबल है। इनका प्राइमरी जो सेंटर प्लेयर है एंथनी डेविस वो इंजरी के चलते अनअवेलेबल है और हाइवर को भी कभी कभी यहाँ पर ये स्टार्टिंग लाइनअप में लाते हैं और कभी कभी यहाँ पर बेंच से खिलवाते हैं, तो यहाँ पर इनको टाइम ही नहीं मिलता है। तो डिफेंस अनसेटल है बिल्कुल भी। और जो भी यहाँ पर इनकी स्टार्टिंग लाइनअप है यहाँ पर अगर देखेंगे तो सभी यहाँ पर ऑफेंसिव प्लेयर है। लिब्रॉन जेम्स के बारे में अगर हम बात करें, बात करेंगे यहाँ पर रसल वेस्टब्रुक की। एस्टन रीव्स भी यहाँ पर गार्ड पोजीशन से खेलते हैं। मलिक मंक भी एक थ्री पॉइंटर शूटर है। T S T double double pointer shooter है। रिबाउंड कलेक्ट करने में इनकी ज़्यादा इतनी एबिलिटी नहीं है क्योंकि इनके पास वहाँ पर वो हाइट एडवांटेज भी नहीं है। अगर लास्ट मैच का परफॉर्मेंस अगर देखेंगे तो लाइनअप में कुछ चेंजेस हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जिस टाइम यहाँ पर मैं टीम बना रहा, जो आपको प्रेडिक्शन दे रहा हूँ, कंफर्म न्यूज़ यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। लिब्रॉन जेम्स इनके ऊपर गेम टाइम डिसीजन है, लेकिन हर मैचेस में यहाँ पर इन पर गेम टाइम डिसीजन होता है। प्रोबेबली आपको ये खेलते हुए देखेंगे। टीएसटी लास्ट मैच खेले नहीं थे, ये भी प्रोबेबली आपको खेलते हुए देखेंगे। लेकिन मलिक मंक इनके ऊपर भी गेम टाइम डिसीजन, तो कुछ भी हो सकता है। अगर कोई चेंजेस हुए तो वो भी मैं आपको स्टार्स आपको Telegram चैनल पर प्रोवाइड करवा दूंगा। लेकिन जो लास्ट मैच का परफॉर्मेंस रहा था, लिब्रॉन जेम्स अगर खेलेंगे तो नो डाउट यूनिवर्सल एसपी रहने वाली, मलिक मंक खेलेंगे डिफॉल्ट वीक रहेंगे। रसल वेस्टब्रुक लास्ट मैच में काफ़ी बढ़िया कर कर आ रहे हैं, लेकिन क्रेडिट की वजह से शायद आपको इन्हें ड्रॉप करना पड़ेगा। इफ और अनलेस लिब्रॉन जेम्स नहीं खेलेंगे तो वेस्टब्रुक डिफॉल्ट पिक यहाँ पर रह के। रीव्स ने रिसेंटली दोनों मैचेस में अच्छा किया है, खास कर स्टील और ब्लॉक से भी इन्होंने परफॉर्मेंस दिया।
सेकंड साइड जॉन्स जो कि यहाँ पर स्टार्ट करते हैं और एक डिफेंसिव प्लेयर है, अगर उन वो आपको स्टार्ट करते देखेंगे तो टी एस टी यहाँ पर कंफर्म नहीं खेलेंगे। अगर टी एस टी खेलते अगर इनको बेंच से खिलवाते तो हो सकता है इन पर टाइम लिमिटेशन के साथ इनको यहाँ पर खिलवाए, क्योंकि हंड्रेड परसेंट यहाँ पर ये फिट नहीं है। अगर इस टीम की तरफ से बेंच स्ट्रेंथ की तरफ से अगर हम यहाँ पर बात करूँ तो कार्मेलो एंथनी इनका one of the best bench player है जो कि यहाँ पर सेंटर फॉरवर्ड से खेल लेता है। Thirteen point six one two assist one block one steal three pointer shooter है। उसी के साथ साथ ऑगस्टी लास्ट मैच गार्ड से खेले थे, परफॉर्मेंस अच्छा आया था। ब्रेडली और कंजुमर ये कुछ यहाँ पर इनकी बेंच स्ट्रेंथ थी, जहाँ पर जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे वो रहेंगे कार्मेलो एंथनी। सबसे बेस्ट टाइम यहाँ पर इनको मिलता है। लास्ट मैच में अगस्टी खेले थे और सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस इनका लास्ट मैच में वैसे भी आया था, तो अगस्टी को भी आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो क्रेडिट सेवर के साथ। लेकिन यहाँ पर ध्यान देना, अगर इनको टाइम नहीं मिला तो शायद आपके लिए यहाँ पर दिक्कतें हो सकती है। इनको टाइम मिलने के कम चांसेस का भी जब यहाँ पर टी एस टी खेलेंगे, अगर टी एस टी नहीं खेलते तो शायद यहाँ पर अगस्टी आपको ठीक ठाक टाइम खेलते दिखेंगे जितना लास्ट मैच में इनको टाइम मिला था। वाशिंगटन वाइजर्स डिफेंस ठीक ठाक है, लेकिन जो स्टार्टिंग लाइनअप है ऑफेंस थोड़ा सा यहाँ पर इनका अनसेटल है। फिर से यहाँ पर कंजुमा इनके यहाँ पर स्टार प्लेयर है और उसी के साथ साथ यहाँ पर पोर्जिंगिस जो कि यहाँ पर सेंटर के प्लेयर है, लेकिन ज़्यादा करके हमें इन्हें गार्ड से रिसेंटली मैचेस में देखा है। राइली निटो जो कि यहाँ पर खेलेंगे पॉइंट गार्ड से, शूटिंग गार्ड से यहाँ पर खेलेंगे पॉप। पॉप का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है रिसेंटली मैचेस में। और किस्पट जो कि यहाँ पर खेलते हैं स्मॉल फॉरवर्ड पोजीशन से, रिबाउंड से भी थोड़े से कम एक्टिविटी है। रिसेंटली दोनों मैचेस के रिकॉर्ड अगर उठा ले सेवन पॉइंट पर गेम इन्होंने बनाए और सेवन पॉइंट फाइव क्रेडिट के यहाँ पर ये प्लेयर है। तो रिसेंटली मैचेस के स्टार्ट्स कर देखकर और वैसे भी इनका सिलेक्शन परसेंटेज भी आपको थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा, क्योंकि ज़्यादा कुछ यहाँ पर इन्होंने खास किया नहीं। नाइन पॉइंट थ्री रिबाउंड एक असिस्ट के चलते एन एवरेज परफॉर्मेंस आया है। सेकंड साइड राइली न्यूटो ये भी एन एवरेज टाइम खेलते हैं। बाकी इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है पोर्जिंगिस, कंजुमा और उसी के साथ साथ पॉप, ये तीनों इनके यहाँ पर बेस्ट प्लेयर है। जहाँ पर पॉप की बात करूँ रिसेंटली दोनों मैचेस में इन्होंने 15 प्लस पॉइंट यहाँ पर शूटिंग गार्ड से शूट किए। कंजुमा आपको यहाँ पर पॉइंट प्लस यहाँ पर रिबाउंड दोनों सेक्शन से परफॉर्म देंगे और असिस्ट भी करते हुए देखेंगे। यूनिवर्सल एसपी के बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल है। थोड़ा सा जेल में ट्राई करना पोर्जिंगिस को जो कि यहाँ पर खेलते फॉरवर्ड या फिर सेंटर की पोजीशन से। ज़्यादा टाइम इनको रिसेंटली लास्ट मैच में खास कर कर मिला नहीं है। उससे पहले मैचेस में भी यहाँ पर 21 मिनट ही खेले थे, तो ज़्यादा टाइम इनको दिया जाता नहीं है। सेकंड साइड कंजुमा और उसी के साथ साथ पॉप, ये दोनों इस टीम के सबसे बेस्ट प्लेयर है जो कि यहाँ पर सबसे बेस्ट टाइम यहाँ पर खेलकर वैसे भी आ रहे। क्रेडिट अगर अवेलेबल हो तो यहाँ पर पॉप को पिक कर सकते हो। कंजुमा तो वैसे भी डिफॉल्ट पिक हमारे पास यहाँ पर रहने वाले। यूनिवर्सल पीपी के लिए बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल है। सेंटर पे इनकी यहाँ पर जो बैकअप स्ट्रेंथ है वो यहाँ पर गोफर्ट जो कि यहाँ पर खेलते हैं बैकअप सेंटर। लास्ट मैच में यहाँ पर हिचुमरा का टाइम इंक्रीज हुआ था। रीज़न है अवेडिजा टोटली यहाँ पर फ्लॉप हो गए थे। फॉरवर्ड पोजीशन से दोनों खेलते हैं। अगर फॉरवर्ड पोजीशन से यहाँ पर अवेडिजा फ्लॉप हो गए तो ऑब्वियसली यहाँ पर टाइम इंक्रीज होने वाला था हिचुमरा का। तो बैकअप यहाँ पर इनकी फॉरवर्ड पोजीशन खेलती बेंच से, वहाँ पर टाइम इंक्रीज हुआ था हिचुमारा का। सैटरन्स का उसी के साथ साथ स्मिथ, ये इस टीम के यहाँ पर दोनों यहाँ पर गार्ड स्ट्रेंथ है और इनके पास जो यहाँ पर बेंच स्ट्रेंथ भी वो काफ़ी बढ़िया अवेलेबल है। एज़ कंपेयर टू यहाँ पर Los Angeles Los Angeles Lakers यहाँ पर गोफर सेंटर से अच्छा कर रहे हैं। हाइट एडवांटेज नहीं है, लेकिन ऑफेंसिव रिबाउंड प्लस यहाँ पर डबल डबल शॉट्स अच्छे लेते अवडेजा भी यहाँ पर कंटिन्यूसली अच्छा दे रहे अगर वो नहीं अच्छा कर पाते तो हिचुमारा को टाइम इंक्रीज होता है, वो ठीक ठाक कर लेते। सैटरन्स का और आइजैक स्मिथ बैकअप गार्ड इनके पास अवेलेबल है, ज़्यादा टाइम इनको मिलता नहीं है, लेकिन जितना भी टाइम यहाँ पर मिलता है उतने टाइम में यहाँ पर ये दोनों भी बेस्ट देते, खास कर कर स्मिथ जो कि यहाँ पर असिस्ट से भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहते। लास्ट मैचेस का परफॉर्मेंस हिचुमारा का टाइम इंक्रीज हुआ था, रीज़न मैंने आपको बता दिया था। अवडेजा का पर्सनल फाउल, गोफर भी अच्छा खासा टाइम खेले थे। सेकंड मैच के स्कोर भी अगर यहाँ पर देखेंगे अवडेजा अच्छा कर रहे थे, अच्छा टाइम इनको मिला। उसी के साथ साथ सेकंड साइड जो हिचुमा का टाइम था वो थोड़ा सा कम हुआ। स्मिथ अच्छा टाइम के लिए अच्छा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया। गोफर्ड फिर से यहाँ पर के लिए एज यहाँ पर बैकअप सेंटर वहाँ पर भी इनकी तरफ से ठीक ठाक आया, क्रेडिट थोड़े सा आए, लेकिन अगर सेंटर से यहाँ पर स्टार्ट नहीं करते हैं वो तो इनसे बेटर हमारे पास कोई और ऑप्शंस अवेलेबल नहीं। ऑलरेडी एंथनी डेविस अवेलेबल है, ये सारे इनएक्टिव प्लेयर है। अगर यहाँ पर हवर यहाँ पर स्टार्ट नहीं करते तो शायद हमें यहाँ पर गोफोर को पिक करना पड़ेगा, क्योंकि हवर अगर स्टार्ट नहीं करते तो मैन से इनको टाइम मिलने की पॉसिबिलिटी काफ़ी कम है, जो कि रिसेंटली दोनों मैचेस में मिला भी नहीं है। कंजुमा डिफॉल्ट पिक रहेंगे फॉरवर्ड पोजीशन से। लिब्राम जेम्स अगर खेलेंगे तो यूनिवर्सल एसपी के लिए बेस्ट ऑप्शंस रहेंगे। मलिक मंक स्टार्टिंग लाइनअप में आते तो एक बेस्ट ऑप्शन हमारे लिए फिर से यहाँ पर रहेंगे। एस्टन रीव्स यहाँ पर आइजैक स्मिथ, ये इन दोनों में से किसी को यहाँ पर आप पिक कर सकते हो, हो सके तो दोनों को भी पिक कर, कर सकते हो। लेकिन अगर या ये कब पॉसिबिलिटी जब आपके पास क्रेडिट के इशू हो या फिर क्रेडिट अवेलेबल ना हो। रिव्यूज़ ने स्टार्ट किया है, टाइम इनको अच्छा मिला, लेकिन शायद इनको क्रेडिट की वजह से हमें यहाँ पर ड्रॉप करना पड़ेगा। टीएसटी अगर खेलेंगे तो मेरी टीम में यहाँ पर होने वाले कार्ले में अंतनी जो कि यहाँ पर बेंच से खेलेंगे, और जो थोड़े से यहाँ पर एक क्रेडिट का इशू आ रहा है, इस आ, ये इशू की वजह से आप यहाँ पर VISION11 पर खेल सकते हो, जहाँ पर 11 क्रेडिट में आपकी टीम में टीएसटी ईजिली अवेलेबल हो जाएंगे। लेकिन इस लाइनअप के साथ अगर आपको पिक करना ही है तो आपके यहाँ पर रीव्स को ड्रॉप करना पड़ेगा या फिर ड्रॉप करना पड़ेगा स्मिथ को। स्मिथ को ड्रॉप करने से भी काम नहीं चलेगा। टीएसटी अगर स्टार्टिंग लाइनअप में आते तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। और सेवन क्रेडिट में हम किसे पिक कर सकते हैं, स्टेटलिन जॉनसन स्टार्टिंग लाइनअप में रहे तो इन्हें हिचुमारा खेलेंगे यहाँ पर बैकअप यहाँ पर फॉरवर्ड, लेकिन हिचुमारा का जो सारा टाइम डिपेंडेंट रहता है वो यहाँ पर एवरेज यहाँ पर रहता है। एवरेज अच्छा कर गए तो यहाँ पर हिचुमारा थोड़ा सा कम टाइम खेलते हैं एज़ कम्पेयर टू यहाँ पर एवरेजा। तो ये एक डेमो DREAM11 TEAM है, लाइनअप में चेंजेस होने की पॉसिबिलिटी भी काफ़ी है और हो सकता है लाइनअप में चेंजेस ना भी हो, क्योंकि यहाँ पर तीनों प्लेयर पर गेम टाइम डिसीजन है। अगर सेम लाइनअप रही तो एस पी लिब्राम जेम्स रहेंगे, पीपी के लिए यहाँ पर कंजुमा रहेंगे। जीएल जो दोनों पिक है वो मैंने आपको यहाँ पर अगर बता दूँ तो यहाँ पर जीएल के लिए आपके पास दो बड़े ऑप्शन यहाँ पर आ जाएंगे। पोर्जिंगिस को आप जीएल में ट्राई करना, जीएल में ट्राई करना, वैसे यहाँ पर असल फेसबुक को भी, तो ये दोनों बेस्ट यहाँ पर जीएल पिक रहेंगे। और जो यहाँ पर बेंच प्लेयर है उन पर तो भी थोड़ा सा ध्यान रख सकते हो। और रोटेशन जो है तो अनसेटल है, खास कर कर यहाँ पर लॉस एंजल की तरफ से, तो लेकर्स की तरफ से काफ़ी ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल चेंजेस होते रहते हैं, जहाँ पर कार्मेलो एंथनी एक ऐसे डिफॉल्ट पिक है जो अच्छा खासा टाइम खेलते हैं। यही रीज़न है कि सेफ साइड यहाँ पर मैं गया हूँ।
तो होप गाइज वीडियो पसंद आया होगा, उसी के साथ साथ आपने लाइक और सब्सक्राइब भी किया होगा। तो मिलते हैं फाइनल टीम के साथ हमारे Telegram चैनल पर।